नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel education for India में। आज हम आप लोगों के सामने एक ही प्रसिद्ध लेखक जिनका नाम है राय कृष्णदास, इनके जीवन परिचय के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं राय कृष्णदास जी का जीवन परिचय। राय कृष्णदास जी का जन्म कब हुआ था? अठारह सौ बानवे ईस्वी में। सन अठारह सौ बानवे ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। और कहाँ पे हुआ था? काशी में हुआ था। और ये प्रसिद्ध राय परिवार में जन्मे थे। इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा जो शुरू हुई वो कला, संस्कृति और साहित्य प्रेम के लिए हुई। मतलब ये जो ये जो परिवार है प्रारंभ से ही क्या थे, इनका जो परिवार है शुरू से ही कला, संस्कृति और साहित्य प्रेम के लिए विख्यात रहा है। राय कृष्णदास के जो पिता थे राय प्रहलाद दास, राय कृष्णदास जी के जो पिता थे उनका नाम क्या था? राय प्रहलाद दास। इनका जो संबंध था भारतेंदु जी के परिवार के साथ होने के कारण इनका हिंदी से अटूट प्रेम था। पिताजी का संबंध भारतेंदु जी के साथ था, जिसके लिए राय कृष्णदास जी का हिंदी के साथ बहुत ही अच्छा संबंध बना। इस प्रकार राय साहब जी को हिंदी के प्रति प्रेम पैतृक रूप में मिला। मतलब ये पूर्वजों के रूप में इनको हिंदी के प्रति प्रेम पाया, क्योंकि उनके पिताजी भी बहुत हिंदी के प्रेमी थे और उनका जो संबंध था वो भारतेंदु जी से, भारतेंदु जी के साथ था। तो राय साहब जी की जो स्कूली शिक्षा वो बहुत कम हुई है, परंतु इनमें ज्ञान प्राप्ति की जो इच्छा थी वो बहुत ही ज़्यादा थी। इन्होंने स्वतंत्र रूप से हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी भाषाओं का अध्ययन किया और इन विषयों में अच्छी योग्यता भी इन्होंने प्राप्त कर ली। भारत सरकार ने सन उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया और इसी वर्ष इनका क्या हो गया, उन्नीस सौ अस्सी में ही इनका निधन हो गया। चलिए अब इनके साहित्यिक रुचि के बारे में जानते हैं। तो राय साहब जी की जो साहित्यिक रुचि थी उसके विकास में काशी के प्रमुख कवियों की जो रुचि का विकास हुआ वो किनके द्वारा हुआ? काशी के प्रमुख कवियों और आलोचकों जैसे जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, रामचंद्र शुक्ल आदि ऐसे बहुत से कवि ये थे, लेखक थे, जिनसे इनको क्या मिली थी, प्रेरणा मिली थी और उन्हीं से प्रेरणा पाकर ये साहित्य में रुचि हुआ इनका। इन कवियों का राय कृष्णदास जी के साथ बहुत ही घनिष्ठ संबंध था। ये जो सारे कवि हैं जयशंकर प्रसाद, लेखक मैथिली शरण गुप्त, रामचंद्र शुक्ल, इन सब के साथ राय कृष्णदास जी का क्या था, बहुत ही अच्छा संबंध था। कुछ समय बाद ये काशी नागरिक प्रचारणी सभा के कार्यक्रम में भी प्रमुख रूप से हाथ बटाने लगे। भारतीय कला आंदोलन में भी राय साहब जी का अप्रतिम स्थान रहा है। भारतीय जो कला आंदोलन है उसमें भी राय साहब जी का क्या है, बहुत ही अप्रतिम स्थान है।
इन्होंने भारत कला भवन नाम से एक बहुत बड़े संग्रहालय की भी स्थापना की थी, जो अभी भी कहाँ है? काशी हिंदू विश्वविद्यालय बीएचयू के बीएचयू का एक विभाग है भारत कला भवन। मतलब इनकी संग्रहालय की स्थापना किसने किया था? राय कृष्णदास जी ने ही किया था। और इस संग्रहालय की, इन संग्रहालय की गणना विश्व के प्रमुख संग्रहालयों में की जाती है। भारत की चित्रकला तथा भारतीय मूर्तिकला इनके प्रामाणिक ग्रंथ हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, राय साहब जी के बारे में और भी बातें जानते हैं कि राय साहब जी ने अपनी कविताओं में क्या किया है? परंपरागत ब्रज भाषा का प्रयोग किया है, जो ब्रजरस में संग्रहित है। इनके काव्य संग्रह, इनकी जो काव्य संग्रह है उसमें खड़ी बोली का विशेष प्रभाव है। राय साहब जी हिंदी साहित्य में अपने गद्य गीतों के लिए बहुत ही प्रसिद्ध हैं। इनके गद्य गीतों के जो संग्रह साधना और जो छाया पद के नाम से प्रकाशित हैं। इन्होंने क्या किया, खलील जिब्रान के the man made का पगला नाम से हिंदी में बहुत ही सुंदर अनुवाद भी किया है। तो इनकी क्या क्या कृतियां हैं मैंने अभी आपको बताया कि कविता संग्रह जो खड़ी बोली में है, भावुक तथा ब्रज भाषा में ब्रजरज है, खड़ी बोली में भावुक है और ब्रज भाषा में ब्रजरस है। कहानी संग्रह में क्या क्या उन्होंने दिया है, अनाख्या, सुधांशु और आंखों की था। अब कला संबंधी में क्या क्या है, जैसे भारतीय मूर्तिकला, भारत की चित्रकला आदि। गद्य काव्य में भी उन्होंने रचना की है, साधना, छायापद, संलाप और प्रवाल की। अनुदित में जैसे the man madman, the madman, इसका पगला नाम से हिंदी रूपांतरण किया है। अब आगे बढ़ते हैं राय साहब जी की गद्य शैली के बारे में। तो राय साहब जी की जो गद्य शैली की प्रमुख विशेषता है जो कोमल भावनाओं को सजीव शब्द में प्रकट करना है। क्या है इनकी गद्य शैली की प्रमुख विशेषता? जो उनकी कोमल भावना है उनको सजीव शब्दों में प्रकट करना। इनकी गद्य शैली जो होती है उसमें भावात्मक, सांकेतिक और कवित्व पूर्ण होती है। गद्य गद्य वो लिखते हैं लेकिन उसमें भाव भावनाएं भी होती हैं, सांकेतिक भी होती है और उनमें कविताओं के भी गुण होते हैं। इन्होंने हिंदी गद्य को एक नया आयाम दे दिया है। कैसे नया आयाम दिया है? जिस प्रदान किया है अपनी मौलिकता का परिचय देके। आधुनिक युग को गद्य का युग भी कहा जाता है, जिसकी विशेषता यह है कि गद्य ने अपनी शक्ति के द्वारा पद्य को भी आत्मसात कर लिया है। मतलब गद्य को इतना अच्छा इन्होंने रूप दिया कि गद्य में इन्होंने पद्य को भी, काव्य को भी उसमें मिला दिया। और वास्तव में ऐसे तो गद्य और पद्य को पूर्णतः अलग भी नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो इसका प्रमाण हमें इनके गद्य गीतों में मिलता है। इनके जो गद्य गीतें हैं इसमें हमें ऐसे तो गद्य है, व्याख्या है, लेकिन इनके पद्य जो काव्य होती है, कविताएं होती हैं, उनका भी समावेश इन्होंने किया है। इन गीतों में पद्य की तरह तो तुक तो नहीं है, परंतु लय और संगीत पूरी तरह से इसमें विद्यमान है।
आत्मा और प्रकृति के सौंदर्य का जो प्रकाश है इन गद्य गीतों में पूरा बिखरा हुआ दिखलाई पड़ता है। और इनके जो गीत हैं वो बहुत ही सरल, सुगम और आकार में लघु हैं। ये जो गीत की रचना करते हैं वो वो भी क्या होती है, बहुत ही सरल होती है, सुगम होती है और छोटी भी होती है। काव्य की जटिलता से ये दूर हैं। ऐसे तो काव्य जितने भी होती हैं शब्दों की बहुत ही जटिलता होती है, लेकिन इनके जो गद्य में काव्य आती है उनमें क्या होती है, शब्दों की जटिलता नहीं रहती है। इन्हें भले ही गाया ना जा सके लेकिन इनको, इनके जो गद्य काव्य होते हैं इनको गुनगुनाया जा सकता है। तो ये था आपका राय कृष्णदास जी के बारे में, ठीक है, जीवन परिचय। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें comment करके ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और चैनल को भी SUBSCRIBE करें ताकि आगे भी इसी तरह के जो प्रसिद्ध लेखक हैं उनके जीवन परिचय के बारे में हम आप लोगों को बता सकें। और अगर ये जीवन परिचय आपको टेक्स्ट के रूप में चाहिए तो हमारे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक दिया गया है वेबसाइट का www.education4india.com। आप उस वेबसाइट में विजिट करके ये जो हमारा जीवन परिचय है इसमें सारे जीवन परिचय, बहुत सारे जीवन परिचय हमारे वेबसाइट में आपको टेक्स्ट के रूप में मिल जाएंगे और राय कृष्णदास जी का भी मिल जाएगा। और इसी तरह लेखकों के और भी जीवन परिचय चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पे लेखकों का जीवन परिचय बोल के प्लेलिस्ट है, आप उसमें जाके बहुत सारे लेखकों के जीवन परिचय के बारे में भी आप जान सकते हैं। तो हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।